तो दोस्तों एक बार फिर से जो हम सुबह से लगातार जो है आप हमारे चैनल पे खबर देख रहे हो, एक बेटी फिर से जो है दहेज के लोभियों की बलि चढ़ी। पूरा दिन भर जो है चर्चा का विषय बना रहा, आखिर क्यों और कब तक जो है ऐसे जो है बहू बेटियों को दहेज के लोभी जो है इसी तरीके से बलि चढ़ाते रहेंगे। तो दिन में हमने दिखाया जिस तरीके से पुलिस की मौजूदगी में पूरा का पूरा परिवार जो है, लड़की का परिवार वहाँ पे था और एक ही मांग थी कि जल्द से जल्द जो है हत्यारों को गिरफ्तार किया जाए। उस समय जब प्रशासन वहाँ पे था, प्रशासन की मौजूदगी में ये सारा का सारा मामला देख रेख में ये कार्रवाई हो रही थी। बेटी को जो है अंतिम संस्कार करने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन जो है परिवार जो है कहीं ना कहीं नाखुश था। प्रशासन के समझाने के बाद जो है परिवार ने जो है हामी भरी और जो है उस बिटिया का जो है अंतिम संस्कार कर दिया। परिवार से अच्छे से बात नहीं हो पाई थी और परिवार भी बहुत सारी बातें जो है ऐसी बातें थी जो उस समय हम नहीं पूछ पाए थे और परिवार भी नहीं बताया पाया था। एक बार फिर से जो है लड़की के पिताजी हमारे साथ जो है अब जुड़े हुए हैं, उनसे जानेंगे कब उनकी शादी हुई और क्या पूरा का पूरा मामला था, कब लड़की की जो है शादी की गई थी।
बीस में सत्रह जनवरी दो हज़ार बीस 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 में हुई थी।
तो लगभग तीन साल लड़की को लड़की की शादी का नाम क्या था लड़की का?
हाँ। उसका पारुल नाम था, शालू कह दिया करते घर ना तो स्कूल में पारुल था, घर में शालू कहा करते।
अच्छा, एक बात पूछना चाहूँगा, तीन साल शादी को हो गए थे, ऐसा क्या मामला बिगड़ा जो आपने बता रहे हैं, आपने बताया कि लड़की की हत्या कर दी गई है, किस वजह से है, कुछ कारणों का पता चला आपको?
कारणों का तो यो ही था जी, खुल के बोले को नहीं ज़्यादा करे उनका दहेज का ये वो था कोई हमने लिया लिया देवा पीछे स्कूल में भी लागी लिया लिया दी गई। ईबू ने स्कूल छोड़ दिया था, बस स्टेट की तैयारी करे थे। स्कूल छोड़ने के बाद में उनने पीछे को मिले नहीं, इसलिए उनने यो काम करना पड़ा।
अच्छा, बताया जा रहा है लड़का जो है, जो पारुल का जो हस्बैंड थे वो खुद फौज के अंदर जो है ड्यूटी कर रहे हैं।
हम्म।
तो सरकारी जॉब होने के बाद और एक रेपुटेड बंदा फौज की तो फौजियों की तो हम सैल्यूट करते हैं फौजियों को, जिस तरीके से वो पूरा सीमा पे रह के हमारी रक्षा करते हैं, और लेकिन ऐसी क्या नौबत आई कि इतना होने के बावजूद भी आपके द्वारा बताया जा रहा है कि दहेज के लिए जो है लड़की को मार दिया।
पैसे के ज़्यादा लालची थे जी वो।
जी।
इस स्कूल में पढ़ा कर दिए इतने ठीक थे, पढ़ाना बंद कर दिया, पैसे मिलने बंद कर दिए, तो उन यो कदम उठाना पड़ा। फिर भी लड़की को खुश रखते थे वह, अब भाई राज़ी भी इतने नहीं बोलते थे और इतना खुश भी नहीं देखना चाहो थे वह। फिर उनने यो एकदम तो सुबेरे पहले उसका गला दबा दिया। दबाने के बाद में मार के नर मार दौरे फ़ोन करया, लड़के के दौरे करया पहले तो उनने, फिर लड़के ने मार दौरे करया भी थारी लड़की ने फांसी खा ली।
अच्छा, लड़का जो है उस समय जो है ड्यूटी पे था?
हाँ, उस टाइम ये पता नहीं ड्यूटी पर था, हो सकता है वो, हो सकता है कहीं आसपास में छुप रहा हो, उसकी भी शायद साजिश में हो, हो सकता है उसकी साजिश में हो।
तो अभी जो है किन किन लोगों को जो है घर से दिन में हमने देखा जब गिरफ्तारी की आप मांग कर रहे थे उस समय तक किन किन लोगों को गिरफ्तार किया था और कौन ऐसा व्यक्ति था जिसकी आप गिरफ्तारी चाहते थे उसको गिरफ्तार गिरफ्तार नहीं किया गया?
तीन आदमी बता रहे हैं जी हमने गिरफ्तार कर दिया, चौथे का आश्वासन दिया है जिसका नाम है रामवीर आरवाड़ा, उसका उन्होंने आश्वासन दे दिया भाई दाग देने के बाद में हम हमारे पर भरोसा करो, हम इसको गिरफ्तार कर लेंगे।
रामवीर जो है ये लड़की की क्या लगता था?
ये उसका चाचा लगता था लड़के का।
लड़के का चाचा लगता था।
हम्म।
तो उनका बीच में क्या रोल रहा, क्यों उनके ऊपर आपको क्यों शक हो रहा है?
उसको शक हो रहा जी, हम जिस टाइम गए तो गेट में खड़ा था और जो उसका बड़ा भाई था वो लड़के के लिए गली में घूम रहा था, उनका कोई भी इतना महसूस नहीं था भाई अंदर लाश पड़ी है और हम ऐसे बैठे हैं। तो उन्होंने ये मारने के बाद में उसने ये दिखाया कि भाई इसको ऊपर बांध दो लुगड़ी लागड़ी को और इसका वो लगा दें भाई फांसी दी है, फांसी खा गई है।
आपको कब और किसके थ्रू पता चला कि भाई ऐसी ऐसी वारदात हो गई है?
इन मारने के बाद में इनने करे अपने लड़के द्वारा फोन, लड़के ने मार दौरा कर दिया कि भाई सारी लड़की ने फांसी खा ली। जाके देखा तो कोई फांसी का सिस्टम नहीं लगा। पुलिस प्रशासन भी ये कह रहा था कि फांसी का कोई सिस्टम नहीं है।
अच्छा, उस समय जब लड़की के साथ ये वारदात हुई, लड़का तो बताया जा रहा है ड्यूटी पे थे, फौजी जो है वो फौजी साहब ड्यूटी पे थे।
हाँ तो बत ये तो खुद बताओ है ड्यूटी पर था या नहीं था, इनका तो हमने भी पक्का मालूम नहीं है। अगर लड़का ड्यूटी पर है या कहीं इनकी कोई बीच में साजिश हो सकती है, साजिश हो, रात भर में मार के गया हो और निकल गया हो।
तो ऐसा कभी आपको तीन साल तक शादी को हो गए थे, तीन साल, ऐसा कभी बीच में पारुल ने कभी आपको नहीं बताया कि इस तरीके से जो है परिवार वाले जो उनके ससुराल वाले जो परेशान कर रहे हैं?
एक दो बार जी परेशान करया था उनने, एक बार हम लिया थे एक महीने खातर यहाँ, महीने के बाद में लाकर वो हाथ पैर जोड़ के ले गए। फिर भी हमने ये सोचा भाई ये सुख शांति तो बसेगी से रह जाए। बहुत ही लिमी करी, तीन साल हो गए शादी को, जब से हम लिमी करते आए रहे हाँ, यानी कि किसी को पता ना चले भाई इनकी लकड़ी लड़की को दुख है, वो परेशान करते हैं और इनका घर बसा घसा रह जा। बहुत हमने तो लिमी करी, आखिरी में इन यो कदम ठाए दिया मारने वाला।
आज जब हम उस समय मौजूद थे जब लड़की के अंतिम संस्कार की जो क्रिया की जाए, वहाँ पे जो थोड़ा बहुत आप लोगों की तरफ से बोला जा रहा था कि भाई चौथा जो व्यक्ति जिसका भी आरओ का कोई काम आपने बताया उसको गिरफ्तार किया जाए तभी जो है लड़की का अंतिम संस्कार करने दिया जाएगा। पुलिस प्रशासन की तरफ से क्या आश्वासन दिया और जिसके बाद जो है लड़की का दाह संस्कार किया गया?
हाँ। पुलिस प्रशासन ने बाद में हमने कहा था कि उसको गिरफ्तार करो। उसने कल ये कहा था हमारे से, जब हम पहुँचे वहाँ पर आके एक तो वो कर दी है मार दी और का भी नंबर आ जाएगा, उसने ये जवाब दिया था। इसलिए जितने भी जा रहे थे उनका कहना ये था इसका नाम लिखवाओ और इसको भी गिरफ्तार करवाओ। उसने ये बोल दिया था कि आगे ये तो मार दिए एक आधा का और गोली मारूंगा।
तो बताया जा रहा है कि पारुल का जो है बेटिया का उसका एक डेढ़ साल का लड़का और है।
हाँ, एक डेढ़ डेढ़ साल का लड़का है जी। और हमने भी ये लग गया है कि भाई जब वो लड़की ये मार दी तो ये लड़के को भी रास्ते से हटाओगे इसको, हमारा शक है ये ये मार भी देंगे इसको अगर ताकि तड़के लड़के की शादी सुलियत तो हो जाए भाई, बीच में ये टांग ना अड़े इसकी। जब लड़की ये मार दी तो हो सकता है उस लड़के को ही मार दे ये।
तो आपकी तरफ से अब क्या लड़के को लेकर क्या आप लोग क्या चाहते हो?
हम तो ये चाहते हैं जी उसकी परवरिश हो जा, उसकी माँ को आत्मा को शांति मिल जा, लड़का पढ़ जा, और कुछ नहीं चाहते जी हम तो उसकी भलाई के सोचा हैं।
तो भलाई किस तरीके अपने पास रखना चाहते हो या फिर वहीं पे जो है उसके ससुराल ही छोड़ना चाहते हो? किस तरीके?
हम अपने पास ही रखना चाहेंगे।
तो प्रशासन और बहुत सारे लोग आपको देख रहे और बहुत सारी बिटिया जो आपकी बेटी तो चली गई लेकिन इसी तरीके से घरों में परेशान है आज भी, दहेज के लालची लोगों के घरों में अभी भी फंसी हुई है। ना तो वो खुलकर बेचारी किसी को बता पा रही है, ना उनका कुछ हो रहा है। उन दहेज के लोग ऐसे निकम्मे लोगों को अपनी तरफ से क्या कहना चाहोगे ताकि इस तरीके के वारदात वारदात करने से सौ बार सोचे, क्योंकि एक बिटिया को पाल पोस कर बड़ा करना और शादी करना और फिर ये अंजाम होना इस तरीके से तो सही नहीं है।
ये तो अच्छा ही नहीं जी, लड़, लड़की को पढ़ाओ लिखाओ शादी करो क्या कुछ नहीं लगता, और फिर ही डाल क्या के हवाला करो इन लास्ट में ये वो दिया भाई मार मुर दीवा न। माँ बाप और माँ बाप ने सोचा भाई लड़का फौज में है खुश रहेगी और सब कुछ कर रहे हैं।
और भी जो पड़ोस के लोग हैं आस पड़ोस उनसे बात कर लें कि जिस तरीके की पूरी वारदात आज हुई, इस तरीके से बेटियों को मार देना कहाँ तक जायज़ है, और वो भी एक मैं कहूँ दहेज के लिए।
देखो जी, ये तो बिल्कुल भी जायज़ नहीं है और प्रशासन को भी इसके उसमें कदम उठाना चाहिए और समाज को भी जागरूक होना चाहिए। तो और इनको जो है, जो दहेज के लोभी हैं, इनको मतलब कड़ी से कड़ी, सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए और इनको बिल्कुल छोड़ा नहीं जाए, तो ताकि आगे जो है दूसरे के उसमें ये सोचें दो बार के भाई वहाँ ऐसा हो गया था तो हमारे उसको सज़ा मिली, तो कुछ कुछ थोड़ा बहुत समझें लोग, जानें उसको कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए, तो इनको सज़ा मिलनी चाहिए सख्त से सख्त।
इस तरीके के मामले जब होते हैं तो कहीं ना कहीं बेटियों को आजकल तो है अच्छी शिक्षा दी जाती है, सब कुछ परिवार वाले सोचते हैं, लेकिन जब इस तरीके के हादसे होते हैं तो कहीं ना कहीं माँ बाप जो है देखते हैं और ऐसी ऐसी वारदात होने के बाद तो लोग जो है लड़की को पैदा करना भी जो है वाकई में जो है पाप समझने लग गए।
हाँ, ये तो होगा ही, जब आप ये पाल पोस के और एक मतलब ब्याह शादी करके सारा सब कुछ संपन्न करके अगले के भरोसे छोड़ दिया, तो उसको भी तो ये समझना चाहिए कि ये भी तो मेरी बेटी है, धर्म की बेटी होती है, बहू तो जब जाती है वो धर्म की बेटी होती है, लेकिन ये लालची होते हैं, दहेज के लालच में इनको पैसा पैसा दिखाई देता है, इंसान की इनके उसमें कोई कीमत ही नहीं है। तो इनको तो सज़ा मिलनी चाहिए जी, सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए।
तो दोस्तों आपने देखा जिस तरीके से पूरा का पूरा मामला हमने दिखाया, किस तरीके से एक बिटिया को जो है दहेज के लोभियों ने एक बार फिर से जो है उसकी बलि चढ़ा दी गई सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए। और खुद जो है बताया जा रहा है कि पारुल के बिटिया के जो है हस्बैंड फौज में है, सरकारी जॉब लगे हैं, उसके बावजूद इस तरीके की वार वारदात होना कहीं ना कहीं समाज को जो है कलंकित किया जा रहा है। ऐसे लोगों को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन निकम्मे लोगों के पास भी ये वीडियो पहुंच सके जो इसी तरीके से और भी हमारी बहन बेटियों को दहेज के लिए लगातार जो है प्रताड़ित कर रहे हैं।